अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। साथियों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये video को बिना स्किप के पूरा देखिएगा। और यदि मेरे चैनल पे आप नए हो या फिर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर video की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहली खबर दोस्तों जो आ रही है, India closely following up demographic issue in Kuwait. दोस्तों आपको जैसा कि पता है, अभी जो वहाँ पे बिल पास होने वाला है जिसमें दोस्तों सिर्फ 15% ही वहाँ पे इंडियन रह पाएंगे और वहाँ पे करीब करीब अभी इंडियन वहाँ पे 14 लाख इंडियन वहाँ पे वर्कर है, काम करते हैं, जो अलग अलग कैटेगरियों में काम करते हैं। तो दोस्तों ये बिल पास होने के बाद बहुत ही इंडिया में बवाल हो गया और कुवैत में भी बवाल हो गया है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे बहुत सारे इंडियन वहाँ पे रोड पे आ गए और वहाँ पे दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना सभी को करना पड़ रहा है। तो दोस्तों इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर जिसका नाम है अनुराग श्रीवास्तव और जो कुवैत के फाइनेंस मिनिस्टर है, दोनों में दोस्तों 1 से 2 दिन पहले वहाँ पे एक फ़ोन पे दोनों में बातचीत हुई। दोस्तों बातचीत बहुत सारे मुद्दों पे हुआ है। तो दोस्तों फाइनेंस मिनिस्टर का ये कहना है कि कुवैती फाइनेंस मिनिस्टर का कि आप जो भी निर्णय वहाँ निर्णय लीजिए वहाँ पे सोच समझ के लीजिए, क्योंकि हमारे इंडियन वर्कर वहाँ पे बहुत ज़्यादा काम करते हैं और यदि आप ये आपका बिल वहाँ पे यदि पास हो जाता है तो 8 लाख से ज़्यादा हमारे इंडियन वर्कर को वापस इंडिया वापस आना पड़ेगा। तो दोस्तों इसलिए कहा गया है इसे निर्णय सोच समझ के लेना चाहिए। तो दोस्तों अभी तक यदि आप तो मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। मेरा आईडी है गल्फ नॉलेज 786। इस पर दोस्तों डायरेक्ट आप क्लिक कर इंस्टाग्राम पे जाके मेरे आईडी पे आ सकते हैं, या तो फिर आप video के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैं डाल दूंगा, लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट मुझे आप फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। दोस्तों मुझे फॉलो करने से आपको फ़ायदा क्या होगा कि मुझसे आप डायरेक्ट सवाल कर सकते हैं, जो सवाल करना हो कर सकते हैं, मुझे मैं वहाँ पे तुरंत ही इंस्टेंटली आपको रिप्लाई दूंगा। तो दोस्तों यदि मुझे आप तक फॉलो नहीं किया तो मुझे आप फॉलो कर लीजिए। दोस्तों जो इंडियन एम्बेसी का कहना है कि वहाँ पे 1,16,000 से वहाँ पे 16,000 वहाँ पे डिपेंडेंट वीज़ा लेकर वहाँ पे लोग रह रहे हैं और 60,000 स्टूडेंट वहाँ पे पढ़ाई के लिए वहाँ गए हैं। तो दोस्तों बहुत सारे वहाँ पे वर्कर वहाँ पे काम करते हैं, चाहे आप स्टूडेंट हो वीज़ा हो या फिर वह बिजनेस वीज़ा हो, टूरिस्ट वीज़ा हो, बहुत सारे वर्कर इंडिया के लोग वहाँ पे काम करते हैं। यदि वहाँ का बिल ये पास हो जाता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा, बहुत सारे लोग बेरोजगार हो जाएंगे। बहुत सारे मेरे इंडियन भाई लोग हैं जो वहाँ पे पैसे खर्च करके वहाँ पे काम करने गए और उन्हें वापस आना पड़ेगा। दोस्तों अगली खबर ये आपके लिए भी काफ़ी शॉकिंग है। दोस्तों आपको बता दूं वहाँ पे कुवैत में जितने भी बैंक है वो अंदर ही अंदर दोस्तों वहाँ पे उन्होंने लॉ पास कर लिया, पॉलिसी बना लिया है कि किसी भी एक्सपर्ट को वहाँ पे अब कोई भी लोन नहीं दिया जाएगा, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो या फिर कोई कंपनी में काम करता हो, आप किसी को भी लोन आप प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। आपको बता दोस्तों पहले वहाँ पे 30,000 कुवैती दिनार तक वहाँ पे लोन दिया जाता था, वहाँ पे जो एक्सपर्ट लोग हैं, पर दोस्तों अब आपको एक रुपया भी वहाँ पे लोन नहीं मिलने वाला है। दोस्तों ये करने के बाद दोस्तों वहाँ पे कुछ लोगों ने वहाँ पे इस पर कंप्लेन किया है वहाँ पे, तो कंप्लेन करने के बाद दोस्तों इस पर कार्रवाई चल रही है कि आप बैंकों पे कि आप किससे पूछ के ये लॉ को पास किया, ये पॉलिसी आप अंदर अंदर ही बनाए हैं। तो दोस्तों वहाँ पे कुछ लोग हिम्मत करके इस पर आवाज़ उठाएं, तो दोस्तों वहाँ पे इस पर कार्रवाई चल रही है कि आखिर एक्सपर्ट लोगों को वहाँ पे लोन क्यों नहीं दिया जा रहा, उसकी क्या गलती है। तो दोस्तों वहाँ इतने ही मान के चलिए दोस्तों वहाँ पे इंडियन लोगों को या फिर एक्सपर्ट किसी भी कंट्री के लोग हैं वो सब काफ़ी परेशानियों में आ गए हैं, जिसके कारण दोस्तों सभी को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो I hope दोस्तों ये video आपको जरूर पसंद आए। video पसंद आए video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। तो मिलते साथ ही उसी तरह का नेक्स्ट video को लेकर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।